जैहिन साथियोग स्वागत है आपका जनरल नॉलेज के एक और विडियो में साथियोग विडियो के अंत में पूछे गए सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा तो शुरू करते हैं आज का अध्यायन आपका पहला सवाल है सुवाग एक शरीर में कितनी हड्या होती है आपका ओक्षन है एक सो बीस हड्य बी दो सो हड्य सी दो सो तेईस हड्य दी इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा सी दो सो तेईस हड्य आपका अगला सवाल है किस नदी में लाल रंग का पानी बहता है इसका ओप्षन है इसका सही आंसर होगा आपका अगला महत्वकून सवाल है भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है इसका ओप्षन है इसका सही आंसर होगा आपका अगला सवाल है मच्छर की उम कितनी होती है इसका ओप्षन है इसका सही आंसर होगा आपका अगला सवाल है भारत की राश्ट्रिय सब्जी क्या है इसका ओप्षन है इसका सही आंसर होगा आपका अगला सवाल है ऐसा कौन सा जानवर है जिसके पेट में दाथ होते है इसका ओप्षन है इसका सही आंसर होगा आपका अगला महत्वकूल सवाल है लाल किला में कुल कितने कमरे है आपका ओप्षन है आपका सही आंसर होगा आपका अगला महत्वकूल सवाल है सबसे सस्ता सोना कहां मिलता है इसका ओप्षन है A. ब्रिटेन में B. हौन कॉन में C. मालदीव में D. इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा B. हौन कॉन में आपका अगला सवाल है कुता किस रंग को देखकर गुस्सा हो जाता है आपका ओप्षन है A. लाल रंग B. नीला रंग C. काला रंग D. इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा C. काला रंग आपका अगला महत्वकून सवाल है मानव रक्त में कितने प्रतिशत पानी पाया जाता है इसका ओप्षन है A. 89 प्रतिशत B. 49 प्रतिशत C. 69 प्रतिशत D. इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा A. 89 प्रतिशत आपका अगला महत्वकून सवाल है भारत में सबसे ज़्यादा आलुक कहां उत्पादुक होता है इसका ओप्षन है A. पंजाब में B. उत्तर प्रतिश में C. करनाटक में D. इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा B. उत्तर प्रतिश में आपका अगला महत्वकून सवाल है भारत की सबसे पहली फिल्म कौन सी है इसका ओप्षन है A. राजा हरिश्चन B. मुगल A. आजम C. मदर इंडिया D. इनमें से कोई नहीं आपका सही आंसर होगा A. राजा हरिश्चन आपका अगला महत्वकून सवाल है गरीब की रोटी किसे कहा जाता है इसका ओप्षन है A. जुआर को B. मक्का को C. गेहु को D. इनमें से कोई नहीं इसका सही आंसर होगा A. जुआर को आपका अगला महत्वकून सवाल है कोयल भारत के किस राज्य की राज्किय अपक्षी है इसका ओप्षन है A. राजस्थान B. जुआर खण C. चत्तीजगर D. इनमें से कोई नहीं साथियों इसका सही आंसर कमेंट करके आपको बताना है